पिखना हर्ता श्री गडेशा, श्री गडेशा, श्री गडेशा जाओ और उस नारी को बंदी बना करना मेरे समक्ष यहाँ इस बार शुंब ने चंड मुन्ड के साथ उनकी दो शक्तिशाली असुरों को भी बेजा है विश्वास नहीं होता एक इस्त्री ने वद्ध कर दिया धूमर लोचन का महा शक्ति शाली महा योद्धा धूमर लोचन का वद्ध एक इस्त्री कैसे कर सकती है कैसे कर सकती है ये ये कैसे संभव है जिस सत्य को आपनाकार रहे थे वो आपने सुग्रीव के मुख से भी सुल्यास और मानायक अब तो अपने हट को त्याग दीजिए आप देवी कौशकी से उलजने की भूगल मत करिए तो तुम यह कहना चाहते हो अत्यंत शक्तिशाली महायोद्धा सेनापती धुम्र लोचन का वद एक तुछ अब लानारी के हाथों हुआ और तुम मुझे यह समझाने का प्रयास कर रहे हो तुमारी बुद्धी क्या ब्रश्थ हो गई है और तुम यह समझ रहे हो कि मैं तुमारे मित्या कथन पर विश्वास करूँगा तुमारे कपट बचनों से मैं भ्रहमित हो जाऊँगा तुमने ऐसी कल्पना भी कैसे की मैं सत्य कर रहा हूँ महाराज वो नारी अवश्य है पर अवला नारी नहीं प्रचंड शक्तिशालिये स्वामी नहीं है वो उसने आपके लिए भी एक संदेश भेज आया है संदेश? कैसा संदेश? राथा शुम इसा मुक्ट कीजिए ताकि हमें क्यात हो सके कि क्या संदेश लेकर आया है बनाओ! आपके प्रस्ताव के उत्तर में ये संदेश भेजा जाओ और जाकर अपने स्वामी को मेरा संदेश दो कि मैं विवा उसी योधा से करूँगी जो मुझे युद में पराजित करने में सक्षम होगा यदि तुम्हारे स्वामी में इतना सामर्थे हैं तो यहां आकर मुझे पराजित करें और अपनी मुझसे विवा करने की इच्छा को पून करें जो युद करेगी वह इस्द्री प्राजा शुम से ये संदेश में जा है उसने देवी शक्ती से युद का परिणान तो बयांकर है योगा प्राजा शुम्हारे मैं यह संदेश नहीं है ये तो चुनोति है उसकी आप के लिए प्रतीत होता है ये स्त्री चतुराई कर रही है उसने ये प्रपच इसने रचायता कि वो स्वैम को आपसे उपर रख सके जात है उसे अत्यंति सौंदारिस संपन है वो बस उसी का अहिंकार दर्शा रही है ये क्या कह रहे हैं ये सभी? क्या इने अभी भी ये अभास नहीं हुआ? कि असौर मारा एक शुम का वहाँ जाना सोयम अपने विनाश को आमंतरत करने के समान है मुंड से सरो था मैं सहमत हूँ वो तो आप पर अपना प्रभाव इस्थपित करने की क्रिड़ाफ कर रही है मारा शुम ये कोई खीड़ा नहीं है मेरी दृष्टदा शमा करें किन्तु इस सम्भून घटा करम में ऐसा क्या है? जो अभी भी आपको सपष्ट नहीं हुआ है सुर्माना एक्शुम सत्य हमारे समक्ष हैं तुम्रों लोचन का अंत हो चुका है देवी कौश्ट की ने उसका वद किया है और अब वो आपको युद के लिए ललकार रही है और आप अभी भी नहीं समझ पा रहे हैं कि वो कोई साधारन स्री नहीं है अपे तू परामबा है मैं तो आपको कब से यही समझाने का प्रयास कर रहा हूँ कि उनसे उलचना उचेत नहीं है क्योंकि जो दूरदशा आज दुम्र लोचन की होई है वोकल हम सबकी भी हो सकती है और मैं तुम्हें कितनी पार समझा चुका हूँ रख्ट बीच कि मैं असुर महानायक्षुम किसी इस्त्री के सबक्ष नहीं जुकूँगा किसी अवला नारी का शर्णागत कभी नहीं बनूँगा मैं कभी नहीं कदाप भी नहीं रख्ट बीच तुम जैसे सहयोगी तो कदाचित शत्रु से भी अधिक खातक है क्योंकि युद्ध के पूर्व ही तुम परादे की गोश्रा कर रहे हो तुम्हें लच्चा नहीं आती इतने बड़े शक्तिशाली असुर होकर भी भी रूता का प्रदर्शन कर रहे हो तुम उस देवी से तो तुम्हें युद्ध के लिए तत्पार होना चाहिए रेक्ट बीच भागने ये छुपने ये समर बड़ करने के लिए नहीं यदि एस्त्री क्रीडा की चुक है तो मैं इसके साथ क्रीडा अवश्य करूँगा परन्तु ये क्रीडा उसके नहीं मेरे अनुसार होगी अपने अपार सौंदर्ये पर उसे बहुत गर्व है ना उसी के बल पर मुझे अपने खुटनों पर चुकाना चाहती है ना और चाहती है कि मैं स्वेम उसके पास जाहूँ और उसे विवा के लिए मनाऊँ मैं मिटा दूँगा उसका गर्व उसे अपने आदेशों का पारल करना सिखाऊंगा असुर महानायक शुम्म की पत्नी बनना है तो उसे मेरे शीश पर नहीं मेरे चरणों में वास करना होगा और मैं उससे ये सब कुछ मनवा कर ही रहूँगा उचित है बया, सरुथा उचित है आपको यही करना चाहिए चंड, मंड, जी असुर मानायक अदेश दीजिए बहुत हुआ प्रस्ता भेजने का प्रपंच जाओ और उस नारी को बंदी बना करना मेरे समक्ष यहाँ और उसे सुईकार होया, असुईकार मैं उसे बल पूर्वक विवा करके ही रहूँगा उचित है, सर्वथा उचित है यह चंड और मुंड की शक्ती के समक्ष कता पी नहीं टिक सकेगी वो असुर महानायक शुम का यह आदेश बहुत अनिश्ट कारी से धोव सकता है असुर महानायक, मात्रुबंदी बना करना है उसे? अधुआ ब्राता चंड का अर्थ है कि अगर आपको कोई आपती न हो तो तो क्यों न हम उससे धूमर लोचन के वद का प्रतिशोध भी ले ले? उसकी उद्धंडता के द्धंड सुरूप उसे थोड़ा प्रतारिक भी क्यों न कर ले? फिर तो वो आपकी आग्या अवश्य सिलकार करेगी चन्ड मंड उचित कहा तुम दोनों ने दंड दो उसे अवश्य दो प्रतिशोध भी लो उसे विनाश की आज जो सुनकर भी अंसुना कर दे उससे बड़ा अभागा और कौन हो सकता है? और उसे भी बड़ा अभागा वो है जिसे भविश्य स्पष्ट दिखाई दे रहा है किन्तु वो चाकर भी उसे परवर्दत करने में असमर्थ है अब क्या करूं मैं कैसे रोकूं असुर माना एक शुम्ब को? इस कार्य के लिए मैं तुमारे साथ लूरू और महेश बॉन्डरक को भेजता हूँ क्या हुआ गणे? अब अपनी अंतिर्द्रिश्टी से क्या देखा दो? भाईया अब शुम्ब चंड और मुंड को मापर आकर्मन करने के लिए भेज रहा है गणेशी ये तो बहुती उत्तम समाचार इसका तो एकी परिणाम संभफ माता कौसी की के आतो चंड मुंड का संहार इंद्र देव का कथन सर्वत हाओ चित किन्तु तुम क्यों चिंतित प्रतीत हो रहे हो गणेश? चंड और मुंड की शक्तियों से तो हम भली भाती परिचित हैं भहिया, किन्तु शुम्ब ने अन्य दो असुरों का भी आवाहन किया है रूरू और महीश पॉंडरक अब ये दोनों कौन है? ये तो मुझे भी ग्याद नहीं है भहिया, किन्तु शीग रही, उन दोनों का भी पूर्ण परिचे ग्याद कर लूँगा मैं रूरू और महीश पॉंडरक रूरू, रूरू, रूरू असर महाना एक शंब पुकार रहे है मुझे असर महाना एक शंब आपने आवाहन किया है मेरा मैं अतिशीग्र आपके समख्ष प्रस्तो थाऊँगा महिश पॉंद्रक महिश पॉंद्रक असर महाना एक शंब महिश पॉंद्रक असर महाना एक शंब मैं महिश पॉंद्रक अभी आपकी सेवा में प्रस्तो थोंगा महिश पॉंद्रक तो ये है रूरू और असर महाना एक शंब आपने अवश्य किसी विशेश प्रेयुचन से हमें यहाँ पॉलाया है कहिए क्या आदेश है हमारे लिए एक खमंडी नारी के मान को कुचलना है बात रहे नारी से युद्रे तू आपने हम दोनों का आवाहन किया दुम्र लो चन जैसे शक्तिशालियसुर का वद करने वाली नारी असाधरन नहीं हो सकती कदापी नहीं क्या ये क्या सुन रहा हूँ मैं उसने असुन सिनाबती धुम्र लो चन का वद कर दिया तब तो अवश्य वो कोई डैवी शक्ति है हमें उससे युद्धन ही करना चाहिए ये ही तो बैभी यहाँ कोई पर्यास हो रहा है क्या जो तुम हसने लगे हो नहीं असुन महानायक कि तुम आने तो आपसे पूर्वी खा था कि उस दुष्टनारी को उचित पाठ सिखाने के लिए चंड और मुंड ही पर्यात थे ये ये असुर आपके सामने हमें सुझाव देने का ये तुस साहस कर रहे है कि हमें उस नारी से युद्ध करने के विचार का परित्याग कर देना चाहिए वो भला युद्ध भूमी में हमारा क्या साथ देंगे कदाचित वहां पहुँचकर अस्त्र श्त्र त्याग देंगे और वही उस्तेवी की आरती करने लगेंगे तो कितना अपमान होगा हमारा ओ समझ गया चंड और मुंड अपने शब्तों से इन दौनों को युद्ध के लिए रिरित कर रहे है सेना पती चंड और मुंड आपके कथन से तो ऐसा प्रतीत हो रहा है जैसे इस नारी को बंदी बनाने के लिए आपके पास कोई अतियुत्तम रण नीती है हमें भी तो सुनाईए दनिक हम भी तो सुनें रण नीती? कैसे रण नीती? हम रण नीती बनाने में समय वेर्थ नहीं करते हैं वो भी एक तुछ नारी के लिए जैसे ही हम उस इस तरी के निकट पहुचेंगे हम उसे एक अंतिम जेतावनी देंगे जो उसके लिए समर्पन कर हमारी बंदी बन हमारे साथ आने का अंतिम अफसर होगा बस उसके लिए ये अंतिम अफसर होगा उसके बाद हम नहीं हमारे बाण बात करेंगे क्योंकि मुंड और मैं उस पर बाणों की ऐसी बोचार करेंगे कि वो उसे आहत होकर लहुलुहान हो जाएगी वो चीतकार करेंगी हमारे बाणों के बंदन से मुफ्थ होने के लिए समस्त प्रयास करेंगी अपने कोमल कोमल हातों से अपने बाणों को हटाने का प्रैत्न करेंगी तब मैं और चंड उस पर अपने विद्धूत पाश फेक कर बंदी मना लेंगे फिर हम अपने विद्धूत पाश खीचेंगे जिससे वो बाणों के मद्ध से होते हुए उपर की और उठेगी जिससे उसे अपार पिला होगी और वो चितकार करेगी और उसकी चितकार उन परवतों में गूज उठेगी और उसकी वो चीतकार की गूंज हमें अत्यान आनन देखते फिर उसे मैं बुना बुना प्रत्वी पत भेकूंगा और मैं उसके केश ठाम लूँगा वो रुदन करेगी सिस्कियां भरेगी और तब हम उसके भेवीत अतंकित आखों में देखकर गर्जिना करेंगे और उससे कहेंगे कि देखा देखा तुमने हमारे असुर महानायक शुम्ब के प्रस्ताव को अस्विकार करने का परिणाम तब वो हमारे आगे हाथ चोड़कर असहाए अवस्था में आकर रुदन करेगी फिर उसे भारी बेडियों में बांध देंगे हम और वो हाथ जोड़े भारी बेडियों में बंदी अपने पैरों पर हमारे साथ चल कर यहां तक आएगी और उसे इस प्रकार अपमानित करते हुए उसके अहंकार को खंडित करते हुए हम उसे इस राज सबा में लेकर आएंगे और असुर महानायक शुम्ब के चर्णों के आगे डाल देंगे वो फिर रूदन करते करते अपने जया की भिक्ष्या मांगेगी अब महाराज असुर महानायक शुम्ब के चर्णों में गिरके बड़ा आनंद हैगा मुझे जो वो सुंद्री मेरे चर्णों में गिरेगी मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई असुर महानायक शुम्ब बहुत बड़ी भूल हो गई ग्यात नहीं मैंने इतने महावीर महा सक्तिशाली महायोधा का तिरसकर क्या सोच कर किया उचित है स्वामी यह डर्द मेरे लिए सर्वत नहां उचित है मैं ऐसे ही डर्द के योग्या हूँ मैं अतिप्रसंद हुआ यह वर्डन सुनकर अब शेक रही इसे पूर्ण करो अपनी योजना से उसी प्रकार उसे मेरे समक्ष आने पर विवश कर दो जाओ सुना तुम दोनोंने सुना मैं चेंड मुन की तरह सबी असुरों में एक आत्म विश्वास चाहता हूँ यदि तुम भीरू हो अक्षम हो तो सुईकार करो के तुम असुर महनायक के विश्वास के योग नहीं अन्यथा मेरे आदेश का पालन करो जाओ उस नादी को बंदी बनाकर मेरे समक्ष यहाँ प्रस्तत करो जाओ रक्ष संस्कृती से बंद है हम असुर योधा है असुर महनायक के आदेश का पालन कर और अनके और असुरों के प्रती अपने दायत्वों का निर्वा हमारा परमकरतव्य है असुर महनायक शम आकिस सेवा ही मेरे जीवन का एक मात्र उद्देश्य है जद आप चाते हैं कि मैं उस देवी के साथ यद करूँ ता फैर उचित है यद होगा रूरू ने असुर महनायक के प्रती अपनी निष्ठा प्रकट कर दी मैं ही पीछे रह गया नहीं मैं भी पीरू नहीं या भी प्रमानित कर दूँगा असुर महनायक मुझे मेरा अधूरा कतन पूर्ण करने दीजिए यदि उस नारी के पास डैवीय शक्तियां भी हैं तो मैं किरा करूँ से सताऊंगा और तब उसे मैं दंडिक करूँगा यदि आपकी अनुमती हो तो अर्थात हमारे विचारों और उत्देश तोनों में समानता है हाँ हाँ तो फिर शुबकार में विलम्ब क्यूँ चलिए यहाँ जो भी हो रहा है उचित नहीं है इसका दुष्परिणाम निकट भविश्य में आम असुरों को अवश्य भुगत ना होगा कितना मूर्ख है ये शुबकार रक्त पीज रूरू महिश पॉंडरक ने उसे समझाने की कितनी चेश ठाकी किन्तु उसे चेतावनी तक दी कि मा के विरुधु जाने का भयंकर परिणाम होगा किन्तो फिर भी उसने अपने असुरों को मा के साथ लणने भेज दिया ये सब तो मा की ही लिला है भया उन्होंने मुझे धूमरुलोचन को उनके निकट लाने का जो उत्तरदायत वो सौपा था वो मैंने पूर्ण ने किया अब शेश इसी प्रकार से धूमरुलोचन के वद के पश्चात चंड मुंड का भी भयंकर परीणाम होने वाला है अब ये कैसे दूद भेजे हैं शुम्रोचन ऐसा अध्बुट सौंदा रहे हैं ऐसी दिवी अनुपम कांती जो पूर में हमें कभी नहीं देगा क्या हो ऐसे स्थब रहकर मुझे टुकुर टुकुर देखने के लिए तो तुम्हारे स्वामी महनायक ने तुम्हें यहां नहीं बेजाओगा ना तुम वास्तम में बहुत अहंकारी हो तो हमने जो तुम्हारा आगलन किया था वो सर्वता उचित है तुम्हारे द्वारा मेरे आखलन अथ्वा किसी अनिक के व्यर्थ संबाद में मुझे कोई रुची ने मैंने तुम्हारे स्वामी के लिए एक संदेश भेजा अवश्य उसी का उत्तर लेकर आए होगे तुम्हारे साथ कि तुम्हारी इस तुच्छिच नौती का उत्तर देंगे असुन महानायक हां सुनो अब अपना ये स्वाम प्याद कर चलो हमारे साथ क्योंकि तुम्हारी द्वध्ड़ता को अंदेखा कर तुम्हें शमा कर हमारे स्वामिया भी भी तुमसे विवाग करने के लिए तयार है तुम्हारे इस कथन में तो कुछ भी नवीन नहीं ये तो उस असुन ने भी कहा थ जो तुमसे पूर भी यहां आया थ उसका क्या परिणाम हुआ ये तो तुम्हें ग्यात ही होगा कदाचित इसलिए इतनी विशाल सेना लेकर तुम इतनी सी बात कहने यहां आए इस अभी मारी नारी को हमारी सेना के सामर्थ का आभास नहीं है ये तो हमारी बातों को वायों में उड़ा रही है का अभास झाच। क्लिए वे तो हमारी इतनी पत्रुम गां अभास हर प्सक्क मिश झाल जोँ किया कि अचान कर सक्यातर आम अció तिटी रटेटीन हो प्सकतर नही प데 IX जूञ कि श्राइज बार इस पर खरेक प्सक्रीकार आम कर दो ड़्रे इसे विर जाम मादा कोशी की ये, ये क्या कर रहे है तुम दोनो माईश पॉंडर ये से हाथ चोड़ कर इस नारी के सबच क्यों एठे हो आपने हमें ये तो बताया ही नहीं कि जिन से हम युद करने यहां आए है वो और कोई नहीं स्वए हम जगजननी मादा कोशी की है नहीं बताया तो क्या हुआ नाम में क्या रखा है शत्यू का नाम तो कुछ भी हो सकता है ऐसा मत कहिए वो कुपित हो जाएंगी क्योंकि उनके प्रती बहुते जिर्चता पूर्ण है आपके ये वचन ये ये क्या कह रहे है तुम असुर मान आयक के सामें तो बहुत बड़ी-बड़ी बाते कर रहे थे तुम कदा चिताब को ग्यात नहीं असुर सिनापती मुंड कितने असुरों का वद किया है मता ने एक बार मता ने एक असुर को पचार पचार कर उसका वद किया और मेरे उसके शव को एक भंदे से बांद कर ऐसा भेका कि वो शव मेरे उपर आकर गिरा एक बार तुमाता ने सहस्त रासुरों की विशाल से नाकांद कर उसे मेरे ही दल्दल में हेक दिया था आज भी उनके शव वहाँ से उभरते हैं जिसे चील, काग अपना भोजन बनाते हैं अरे इन्होंने नाम दिया नहीं और ये प्रस्तुत हो गए ऐसी सुन्दरी इतनी भैंकर कैसे हो सकती है कि तू आकाश में इन गिदो और चिलों के अवतरित होने का और क्या आर्थ समझू में ये तो अत्यांत शक्तिशाली प्रतित होती है तबी तो रूरू और महिश पांडरक भैभी दिखाई दे रहे हैं कदाचित लोटना चाहिए हमें यहां से तबी हम सुरक्षित रहेंगे इस मूर कस्वर में हमें पूर महिश नारी के बारे में बता दिया होता तो तो हम और सटी के उजना बनाते अब क्या करें हम इस प्रकार यहां आकर युद्ध भूमी से लोट भी नहीं सकते एक दो पाश तो हमें इस पर फैकने ही होंगे इसके महिमा मंडल से हम भैबीत नहीं होंगे जो भी है यह है तो एक नारी ही ना और हम बलशालिय सुसेना पती चंड और मुंड हाँ इसी लिए निशंक होकर अपनी योजना को क्रियान विद्ध करेंगे हम सबसे पहले अपने बाणों का बार करेंगे हम बेवी अबश्य तुम्हारे बाणों को नस्ट प्रस्ट कर देंगी ये ये इतने विश्वा से कहा है तो क्या ये सत्य है क्या ये वास्ताव में हमारे बाणों को नश्ट कर देंगी हम दोनों तो मा के विरुज्चा कर उनसे नहीं लड़ रहे गिन्तु आप दोनों को योध्धाओं का धर्म निभाना ही चाहिए जैसा आपने असुर महानायक के राजभवन में कहा था वैसे ही अपना पाश फैक कर इन्हें बंदी बनाने का प्रयत न कीजिए जिने वो अबश्य चीज देंगी ये किसे भेज़ दिया सुर्मानायक ने हमारे साथ हमारा साहस बढ़ने आया है ये अथ्वाव से खड़ित करने नहीं इन दोनों को अंसुना करना होगा हमें मूर्ख असुरो मुझसे युद करने आये हो तो युद करो ऐसे भीरू बन के क्यों खड़े हो आओ युद करो मुझसे शक्ति शाली है हम वरदारी शक्तिया प्राप्त है हमें और ये मात्रिक नारी इसे थो हम अपने वश्च में कर सकते हैं इसने उनसुनों को पराजित किया होगा जो बन में हमसे कम होगे हाँ हम तो आती बलशाली असुर चैंड और मुंड है असुर सैनिको यही है वो अहमकारी नारी जिसने हमारे असुर सेना पती धुम्रिलोचं का वद किया था यही है वो नारी जो बार बार हमारे असुर महानायक का अफमाग करती है जाओ सैनिको जा कर अपनी शक्ति का परिचेदो उचित पाथ बढ़ाओ और खीच के लाओ इसे हमारे ख़दमों में जाओ साइनिको अब चंड और मुंड ने अपनी समस्त सेनाओं को माँ पर आकरमन करने के लिए भेज दिया है कितने भीरू हैं ये दोनों माँ से स्वेम युद्ध करने के स्थान पर अपने सेनिकों को मृत्यू के मुख में प्रविष्ट कर दिया हुनाने मैं यहां खड़े रहकर ये सब होते वे नहीं देख सकता मैं अब ही जाकर उस असुर सेनर का बिराश कर दूँगा समय रहते यदि कोई वास्तविक्ता को नहीं स्वीकारे तो उसकी पराजय निश्चित है